तो आज Su's Food Corner में बन रहा है काबुली चने का पुलाव। बड़ा ही ज़बरदस्त बनता है और स्वाद तो ऐसा रहता है कि आप नॉनवेज भूल जाएंगे। एक बार आप ट्राई कीजिएगा। खास करके जो पुलाव का चावल होता है ना, बहुत ही औसम बनता है। बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये awesome recipe Su's Food Corner का स्पेशल काबुली चना का पुलाव। नमस्कार, मैं हूं शुभंकरी और आप सबका स्वागत करती हूं मेरा चैनल Su's Food Corner पे। उम्मीद करती हूं कि आप सब ठीक होंगे। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन को टैप करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बेल बटन के ऑल पे क्लिक कीजिएगा और मेरे वीडियोस को इतना पसंद करने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। तो पुलाव बन रहा है, उसके लिए काबुली चने चाहिए। 300 ग्राम के आसपास ली हूँ। रात भर भिगोना है, बहुत ज़रूरी है। कम टाइम भिगोना पे नहीं चलेगा, कम से कम आठ घंटा। तो एक प्रेशर कुकर में चने में डाल दी, बड़ा साइज़ का प्याज को चार टुकड़ों में काट दी हूँ, ये चला गया इसके अंदर। और इसके साथ एक तेज पत्ता, नमक डाल दूंगी एक बड़ा चम्मच, और पानी जो है एक ग्लास डालूंगी। जिस ग्लास में हम चावल नापेंगे ना, वही वाला ग्लास को मैं स्टैंडर्ड यूज़ की हूँ। तो एक ग्लास पानी डाल के इसको प्रेशर कुक करना है तीन सीटी हाई में, और फिर फ्लेम लो करके तीन सीटी धीमा पे, और वेट करना है जब तक कि प्रेशर अपने आप रिलीज़ ना हो। और ये जो इसका स्टॉक बनेगा ना, जो चने का पानी रहेगा, ये हमको यूज़ करना है। तो मैं बताऊंगी कैसे। तो चने वहाँ हमने चढ़ा दिया। इधर मैं एक ग्लास लंबा वाला लॉन्ग Grain Basmati Rice ली हूँ, लगभग ढाई सौ ग्राम होगा। तो यहाँ पे क्या करना है ना, ये जो ग्लास है ना, इसी को हम मेज़रमेंट के तौर पे लेंगे। आप चाहे कोई भी कटोरी वगैरह यूज़ कर सकते हैं। तो इस चावल को दो तीन पानी से अच्छे से धो के फिर हम फुला के छोड़ देंगे कम से कम एक घंटा के लिए, 45 मिनट से एक घंटा। तो चावल यहाँ फूल रहे हैं, तब तक देखिए मेरा जो कुकर है इसका सीटी रिलीज़ हो गया है। तो मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये कुछ इस तरह से शक्ल है, ये दिख तो रहा है खड़ा, पर मैं आपको दिखाती हूँ ये कितना अच्छे से पके हैं। ज़रा सा ना एक चना पे मैं हल्के से प्रेशर दूंगी, काफ़ी गर्म है अभी, मैं बस आपको दिखा रही हूँ। तो ये जो है ना देखिए पूरा टूट गया। तो ये ऐसे होने चाहिए। और ये जो चना का पानी है ये हमने एक ग्लास लिया है, इसमें और एक ग्लास पानी डाल के हमको चावल पकाना है, यानी एक ग्लास चावल के लिए हमको दो ग्लास लिक्विड चाहिए। तो ये वो रेडी हो गया। तो पुलाव के लिए मैं एक कढ़ाई ली हूँ, पाँच बड़े चम्मच में तेल डाली हूँ, रिफाइन ऑयल, सरसों का तेल ना डालें। इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे, बड़ी इलायची को हल्का सा क्रश करके डालेंगे। आप देखिए तेल में कैसे वो अपना एसेंशियल ऑयल रिलीज़ कर रहा है, ऐसे होना चाहिए। तीन हरी इलायची, तीन लौंग, एक फुलचक्री, एक इंच दालचीनी का, पाँच से छः गोल मिर्च और दो तेज़पत्ता को डाल के इसको अच्छे से फ्लेवर आने दूंगी इस तेल में। तो जितना अच्छे से ये फ्लेवर आएगा उतना अच्छा हमारा पुलाव का स्मेल आएगा, सुगंध आएगा। तो 20-30 सेकंड लगेगा। उसके बाद दो बड़े साइज़ के पतले पतले कटे हुए प्याज डाल दूंगी। और प्याज को जल्दी ब्राउन करने के लिए आप तो हमेशा से जानते हैं आधी छोटे चम्मच हम नमक डाल देंगे। नमक डालने पे प्याज जल्दी अपना पानी रिलीज़ करेगा और जल्दी से सूखेगा और क्रिस्प होगा। तो ये पुलाव का जो प्याज है ना, ये पुलाव का जान होता है। जितना अच्छा प्याज का कलर आएगा आपका, उतना अच्छा आपका पुलाव दिखेगा। तो प्याज जो है ना बहुत अच्छे से सुनहरा होना चाहिए, इस तरह से काला नहीं करना है, सुनहरा होना है। तो ऐसे ही देखिएगा पुलाव का मेरा कलर आएगा। जब एक बार ये हो जाए तो मैं एक इंच अदरक और पंद्रह लहसुन को अच्छे से क्रश कर ली हूँ, कूट ली हूँ, उसको डालेंगे। बिल्कुल भी पेस्ट ना डालें पुलाव में, स्वाद में ज़बरदस्त फ़र्क आता है। क्रश करके ही डालें। डाल के एक बार दो तीन मिनट इसको भून लेंगे। उसके बाद जब ये भुना जाएगा ना तो इसमें ना बड़े साइज़ का एक टमाटर को बारीक बारीक काट के डाल दूँगी। तीन हरा मिर्चा को रफली काट के डाल दूँगी और एक बड़ा चम्मच में यहाँ पे गरम मसाला डाल दूँगी। सब चीज़ों को यहाँ पे अच्छे से भून लेंगे ताकि अच्छे से इसमें स्मेल आ जाएगा। टमाटर भूनने में मुश्किल से तीन से चार मिनट लगेगा। तो बस जब टमाटर थोड़ा सा इस तरह से भुन जाए और चने का पानी मैं अलग कर दी हूँ। और चना देखिए, जो मैं पहले भी दिखाई थी अभी भी दिखा रही हूँ, अभी ठंडा हो गया है तो अच्छे से मैं आपको दिखा पा रही हूँ। ज़बरदस्त ये कुक हुआ है। तो अभी पानी को सेपरेट करके छान ले, बस चने डाल दे। तो अब ना फ्लेम हाई करके चने, प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन सब भून लेंगे कम से कम पाँच से सात मिनट, जब तक कि चनों में ना से अच्छे से खुशबू आने लगे, थोड़ा ड्राई की तरह दिखने लगे। तो जब ऐसे हो जाए तब इसमें कुटा हुआ लाल मिर्च या चिली फ्लेक्स एक छोटा चम्मच डाल दे, चाहे तो एक बड़ा चम्मच भी डाल सकते हैं आपके टेस्ट के हिसाब से। तो चने जब भुन जाए अच्छे से, सब चीज़ हमारा प्रिपेयर हो गया। अब इसमें हम डालेंगे पानी। दो, मैंने पहले ही बोला था एक गिलास चावल ली हूँ, दो गिलास लिक्विड चाहिए, जिसमें से एक गिलास तो हमको जो चना का पानी था वो अलग से एक गिलास उसमें डाल दें, तो दो गिलास लिक्विड हमको चाहिए। नमक थोड़ा डाल दें और इमली का पल्प या थोड़ा सा इमली डाल दें एक छोटे चम्मच। ध्यान इस चीज़ का रखना है, इस स्टेज पे इनमें माने इस पानी में नमक थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए ताकि हमारा पुलाव का चावल में नमक सही हो। अगर इस स्टेज पे नमक थोड़ा आप नॉर्मल डालेंगे तो पुलाव का चावल फीके हो जाएंगे। पानी में एक उबाल आ जाए, चावल डाल दें, हल्का सा मिला लें और जब अच्छे से एक बार फिर उबाल आ जाए, फ्लेम हाई पे ही रखें। तब उबाल आने के बाद फ्लेम को थोड़ा मीडियम कर दें, ढक्कन को आधा ढक दें और छः से सात मिनट आप छोड़ दें मीडियम हाई फ्लेम पे। तो जब छः सात सात मिनट में छोड़ दे, देखिए जितना पानी हम डाले थे ना, जो उसका सूप था वो ना ऑलमोस्ट आधा से ज़्यादा सूख गया है। तो अब क्या करना है, एक जायफल लेना है, फ्लेम अभी मीडियम पे ही है, इसको ना ताज़ा ग्रेट करना है। कितना ग्रेट करना है, एक बड़ा सा नटमेग का वन फोर्थ, आधा का आधा मैं आपको दिखा देती हूँ। देखिए इतना बड़ा था तो मैंने इसको वन फोर्थ ग्रेट किया, अच्छे से इसको अच्छे से कद्दूकस कर ली। इसका जो फ्लेवर है ना कभी भी बाज़ार वाले में नहीं है, फ्रेश ग्रेटेड नटमेग का फ्लेवर का कोई कंपैरिजन नहीं है। और अब एक बहुत ज़रूरी टिप बताती हूँ, अगर आप चाहते हैं कि आप वो पुलाव का चावल पूरा खिले खिले रहे तो आप इसको स्टर इस तरह से करें, किनारे से ले और अंदर पुश करें फिर वापस लाए, फिर किनारे से ले अंदर पुश करें और वापस लाए, बीच में कभी भी करछुल ना डालें। तो अब इस तरह से घुल घोल लें, उसके बाद फ्लेम लो करके ढक के छोड़ दे और सात से आठ मिनट। और ऊपर ना इस तरह से मैं जिसमें कूचती हूँ ना वो रख दी हूँ। अब उस थोड़ा हेवी वेट कुछ भी आप रख लें और छः से सात मिनट बाद दम लग गया। अभी अभी ढक्कन निकाल के मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए अब हम इसको टेस्ट करेंगे, एक चम्मच डाल के मैं देखते हैं इसके नीचे में कुछ भी लिक्विड नहीं होना चाहिए और मेरा जो है पूरा साफ है, ऑलमोस्ट हाथ में तेल लगेगा। अगर आपको इस स्टेज पे लगे कि हल्का इसमें कुछ पानी है, थोड़ा दो तीन मिनट और दम दे दें और उसके बाद गैस ऑफ करके ढक्कन लगा के इसको छोड़ दें, लगभग पाँच मिनट अच्छे से रेस्ट करने दें। और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे एक और ज़रूरी ट्रिप है, तो शुरू में आप मिलाएंगे चावल ना, एक कांटा चम्मच यूज़ करें ताकि उसका जो एक्सेस भाप है वो निकल जाए और आपको चावल जो है कभी ना टूटे। और चावल जो है ना मेरा बेहतरीन बने हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए एकदम खिले खिले फ्लफ़ी है, नॉन स्टिकी है, तो बहुत ही ज़बरदस्त चना का पुलाव बना है। अब समय है इसको सर्व करने के लिए, तो मैं इसको सर्व कर रही हूँ। आप देख ही पा रहे होंगे सर्व करने का तरीके से चावल कितने बेहतरीन बने हैं। और अभी तो सावन का महीना चल रहा है, इस टाइम पे इस तरह का डिशेज तो ट्राई करना बनता ही है। और साथ में प्याज है, एक छोटी टुकड़ी नींबू का है और चाहें तो थोड़ा सा आप अचार भी ले सकते हैं, हरा मिर्च भी बिल्कुल मत भूलिएगा। तो ये जो कॉम्बिनेशन है ना, छोला पुलाव काबुली चना का पुलाव बहुत ही गजब बनता है। एक बार ट्राई कीजिएगा, करके मुझे फीडबैक दीजिएगा। और जितना ज़रूरी टिप्स मैंने बताया है उसको फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। उससे आपके जो पुलाव है ना इतने बेहतरीन बनते हैं कि आप नॉनवेज वाला बिरयानी का स्वाद आपको याद आ जाएगा। एक बार कीजिएगा, करके मुझे फीडबैक दीजिएगा। तो अब जो समय है कमेंट ऑफ the day का, आज का जो कमेंट है वो है इप्सिता बीसी का। वो लिखती है, Hi Subhankari, I really love watching your videos. I prepared this recipe today. It was just delicious out of the world. Your easy tips and tricks made it even easier to prepare. Please keep posting such lovely videos. Lots of love and best wishes. Thank you so much Ipsita, आपने इतना प्यारा कमेंट किया। Thank you for all your love and support. इतना अच्छे से आप लोग मेरा वीडियो देखते हैं और समय निकाल के मेरे लिए आप उस पर कमेंट करते हैं, उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हमेशा ऐसे ही आप हमारे साथ जुड़े रहिए। Stay safe and stay connected. और आज का जो रेसिपी है काबुली चना का पुलाव, एग्जॉटिक veg पुलाव का रेसिपी है। ट्राई कीजिएगा एक बारी और करके मुझे फीडबैक दीजिएगा। और Su's Food Corner को इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और मेरा वीडियो आज का अगर आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा मेरा चैनल को। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay safe, love life and happy fooding.